नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters. आज मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ फ्री वाले stocks की ताकत, जो मैं हर बार आपको कहता हूं कि अगर आप फैमिली में अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं तो अपने सब के मेंबर्स के डीमैट अकाउंट खोलिए, ताकि आपको उस हिसाब से टैक्सेशन बेनिफिट भी मिलेगा और आगे जाके आपके जब अलग-अलग डीमैट अकाउंट होंगे तो आईपीओ में भी वो काम काफ़ी लगता है। साथ में आप उनमें से एक मेंबर का या दो मेंबर के अकाउंट चूज करिए कि इसमें आपको कमाई का पैसा डालना है, वो आप डाल के रखिए। एग्जाम्पल के तौर पे मैं सारी चीज़ें वो समझाऊंगा। आज हम एक Portfolio को जो है वो देखने वाले हैं। इस Portfolio का डिस्कशन मैं आपके साथ करने वाला हूं, जिसमें आपको लाइव आपको दिख रहा होगा छब्बीस लाख सत्तानवे हजार का इन्वेस्टमेंट है और सैंतीस लाख की वैल्यू है। लगभग दस हजार, दस लाख पचास हजार का कम इसने प्रॉफिट कमा रखा है इस Portfolio में। यह Portfolio मेरे नाम पे नहीं है, इस बात का मैं डिस्क्लोजर देना चाहता हूं। बाकी किसी के नाम पे भी हो सकता है, कोई फैमिली मेंबर भी हो सकता है, आप में से कोई सब्सक्राइबर भी हो सकता है। तो ये Portfolio मेरे नाम पे नहीं है, ये ध्यान रखिए। अब क्यों नहीं है उसका रीजन भी मैं आपको समझा देता हूं, ध्यान रखिए। मान लीजिए आपकी फैमिली में आप तीन लोग हैं, ए, बी और सी, तीन लोग हैं। कारण क्या है कि कोई भी आदमी अपने नाम पे ज़्यादा पैसा नहीं लेता या प्रॉफिट नहीं बनाता, वो दूसरे के नाम पे, अपने फैमिली मेंबर के नाम पे क्यों करता है? ए अगर साल का पचास लाख रुपया कमाता है, खाली मैं ट्रेडिंग से बात नहीं कर रहा, दूसरे सोर्सेज से भी, सब सोर्सेज से अगर वो पचास लाख रुपया कमाता है तो पचास लाख पे ए की टैक्स लायबिलिटी इनकम टैक्स की बहुत ज़्यादा होगी, आपको पता है। वही अगर ए इसको अपनी इनकम में करीब सोलह लाख दिखाए, अपने फैमिली में बी की इनकम में सोलह दिखाए, जो कि होता है, आप अपने सीए के साथ कंसल्ट करें तो काफ़ी बिजनेसेस में कर सकते हैं, काफ़ी में नहीं कर सकते। और सी की इनकम में अगर वो अठारह लाख रुपए दिखाए, तो अब इन तीनों की जो टैक्स लायबिलिटी है और इसकी एक की जो टैक्स लायबिलिटी थी, आप कैलकुलेट कर लेना, टैक्स लगभग आपका काफ़ी कम हो जाएगा। तीस चालीस परसेंट का टैक्स का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, तीस चालीस परसेंट कम टैक्स पे करना पड़ता है अगर इतनी इनकम है तो। तो इस टाइप से वो डिजाइन करके रखता है। प्लस ये पचास लाख अगर एक के अकाउंट में रहेंगे तो पहले इसमें इनकम टैक्स लगेगा, फिर आप वो ट्रेडिंग में कमाएगा उस पर और लगेगा। उससे बेटर इसने तीन में डिवाइड किया तो तीन का वो टैक्सेशन का बेनिफिट भी ले पाता है और उसके हिसाब से मैनेज भी कर पाता है। अब ये बहुत टेक्निकलिटी वाली चीज़ें हैं टैक्सेशन की, मैं यहाँ टैक्स की क्लास नहीं दे रहा हूँ, लेकिन ये बहुत टेक्निकलिटी वाली चीज़ें हैं, आप अपने सीए के साथ कंसल्ट करिए और हर मेंबर का अपना डीमैट अकाउंट आप जरूर रखिए। अब ये जो Portfolio मैंने आपके सामने खोला है, इस Portfolio का डिस्कशन करेंगे। सिर्फ इतना बताना चाहूँगा, ये जो पूरा अमाउंट डाला गया है ये कोई एक महीने में एक साल में नहीं डाला गया, पिछले कई सालों से अमाउंट जा रहा है। और हर बार ये अमाउंट किससे जा रहा है, मान लीजिए किसी स्टॉक में आपने सौ रुपए कमाए तो उस सौ में से या तो सौ का सौ पूरा या फिर कुछ अमाउंट यहां आ जाता है। अब वो जरूरी नहीं जिस स्टॉक से हमने कमाए, मानो हमने एक स्टॉक है जिसका नाम है एक्स वाई जेड, उससे हमने सौ रुपए कमाए, तो यहां पर जरूरी नहीं कि वो एक्स वाई जेड में ही हम पैसे डालें, यहां से वो जो है वो एफ जी एच में भी पैसे डल सकते हैं, ये इस स्टॉक में भी डल सकते हैं, डिपेंड करता है कि किसमें हमें फ्री वाला पैसा डालना है, तो वैसे भी मैनेज किया जा सकता है। तो this is the Portfolio, इसको हम आज रिव्यू करने वाले हैं कि आज की डेट में इसमें क्या हो सकता है और यहां पर किस सोच के साथ में किसी स्टॉक को लिया गया है वो हमें समझना है। सबसे पहले आप Portfolio को देख लीजिए, ये आपको दिख रहा होगा Portfolio. यहां मैं इसको कर देता हूं, चलिए इन करंट वैल्यू वाइज करते हैं ताकि आपको समझ में आए। ये करंट वैल्यू वाइज आप देखिए, इसमें करंट वैल्यू में सबसे ऊपर कौन सा है, फ्री का Portfolio होने के बावजूद भी बड़ा पैसा कहां डाला गया है? रिलायंस इंडस्ट्रीज में। क्यों? क्योंकि हर चीज में सेफ्टी पहले देखी जाती है। 240 शेयर हैं 2055 के भाव के, वो बहुत नीचे के भाव भाई साहब उसके हैं। अभी 2700 के आसपास चल रहा है, 6 लाख से ऊपर की वैल्यू है, 1.5 लाख से ऊपर का प्रॉफिट है और 32% रिटर्न है। आप इस चीज को देख सकते हैं कि फ्री का पैसा है, यानी कि किसी स्टॉक में कमाए हैं, ट्रेडिंग से पैसा कमाया है, कितना? छह साढ़े छह लाख रुपया कमाया होगा, सॉरी साढ़े पांच लाख कमाया होगा, उसमें डाला और उसकी वैल्यू देखो यहां हो गई। वो भी किसमें डाला? रिलायंस में, जब वो नीचे था, जब उसमें इन्वेस्टमेंट करने का समय था। ऐसा नहीं कि भागता हुआ था तब लगा दिया। सोचो, डिफरेंस को समझो, ये होती है तरीका। अगला पैसा किसमें है? एचडीएफसी बैंक में 220 शेयर 1520 के भाव के। ये भी आज के नहीं लिए हुए हैं, इनको लिए हुए भी काफी समय हो चुका है। ये चल नहीं रहा वो अलग बात है, लेकिन पैसा फ्री का है तो सेफ्टी भी है और इसमें भी 9000 के आसपास नुकसान चल रहा है। Stock market में क्या देखा जाएगा? आपने खोया कितना जब आप गलत थे, आपने पाया कितना जब आप सही थे। तो खोने और पाने का डिफरेंस सिर्फ ऊपर के दो स्टॉक ही बता देंगे, कुछ बोलना ही नहीं पड़ेगा। आगे देखिए इन्फोसिस 193 shares 1321 के भाव के, और ये टोटल फोकट के shares हैं, यानी कि दूसरे स्टॉक से प्रॉफिट कमा के यहां डाला गया है। 1600 रुपए के आसपास अभी भाव चल रहा है, 63,000 से प्लस का प्रॉफिट है। और इस अकाउंट के अलावा दूसरे अकाउंट में भी इनके पास इन्फोसिस है, जिनका भी अकाउंट है उनके पास इन्फोसिस लिए हुए हैं, ये भी मुझे पता है। आगे चलते हैं, यहां पर आईआरएफसी, ये देखिए आईआरएफसी 1237 shares हैं, किस भाव के? 43 के आसपास के। अब 43 पे उन्होंने बेच के इसी अकाउंट में ले रखे हैं, ये भी फोकट का माल है आज की डेट का, 176 के भाव पे चल रहा है, 2 लाख से ऊपर की वैल्यू है, 1,64,000 का प्रॉफिट है। रिटर्न परसेंटेज में देखा जाए 300% से ज्यादा रिटर्न है और पैसा 4 गुना हो गया, 300% से ज्यादा रिटर्न, पैसा 4 गुना हो गया। कल ही इसमें 10% का जो है वो सर्किट लगा है। That's the power of free वाला stock in mid cap small cap. अभी लार्ज कैप चल रहा था, लार्ज कैप आगे भी है, मिड स्मॉल की पावर देखिए क्या है, बारह सौ सैंतीस शेयर ये है। अब मैं आपको बताऊं मेरी प्लानिंग क्या है। अगर मेरे पास होता ये तो मेरी प्लानिंग अभी होती, अब मैं इसमें ट्रेल कर रहा होता, क्योंकि अब हमेशा ये आईआरएफसी नहीं चलने वाला। अब इसमें ट्रेल कर सकते हो, पहला ऑप्शन ये है। दूसरा ऑप्शन क्या है कि आप बैठे हो, ये भाव तो आने से रहे, तो आप बैठना चाहो तो बैठ भी सकते हो, ट्रेल करना चाहे तो ट्रेल भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द रिक्वायरमेंट. मैं होता तो इसको ट्रेल करता और ट्रेलिंग एसएल के साथ इसको भी राइड कर रहा होता, भले ये फ्री वाली क्वांटिटी हो, क्योंकि इसका साइज बढ़ चुका है। फ्री वाले से भी अपने को 4-5 गुना चाहिए था, उतना तो मिल ही गया। तो एक बार आराम, क्योंकि हर थीम हमेशा नहीं चलने वाली और जिस स्पीड में ये ऊपर जा रहे हैं हमेशा नहीं चलेंगे, तो हमें प्लानिंग उस हिसाब से रखनी होगी। आगे बात करते हैं टीसीएस का। टीसीएस में देखिए सही प्राइस पे जो है वो stocks लिए गए हैं और अच्छा है, खाली इतने ही नहीं है, दूसरे अकाउंट में इनके पास और भी shares हैं और यहाँ पर टीसीएस 55 लिए हुए हैं, 2 लाख की वैल्यू के आसपास के shares हैं और इस पे भी अभी देखिएगा लगभग 20,000 के आसपास का प्रॉफिट इनको हो रहा है। आगे बात करते हैं ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक। अब देखिए ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक 650 के आसपास मैंने वीडियो डाला था, एक हज़ार के आसपास के हमारे टारगेट थे। ये तभी का है 105 शेयर उस अकाउंट में 1000 पे बेच के बाद में ऊपर लिए गए हैं ये shares, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि 60,000 के आसपास का प्रॉफिट है इनको, जिनका भी अकाउंट है, मेरे को नहीं है भैया, ठीक है। One lakh seventy three thousand legally ये मेरा अकाउंट तो है ही नहीं ना, तो मेरे को नहीं हुए ना, तो वन से one lakh seventy three thousand अभी इसकी वैल्यू चल रही है। रिटर्न कितना है, 53% के आसपास का यहाँ पे रिटर्न हमें नजर आता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपनी की। यहाँ पर नेक्स्ट कंपनी का नाम आप देखिए, यह है Himadri, Himadri speciality chemical limited. कितने shares हैं, 457 shares है, आपको दिख रहे होंगे 457 shares, 141 के भाव के 373 प्राइस हो गया, 1,70,000 वैल्यू है, 1,05,000 का प्रॉफिट है। अब पता है इतना होल्डिंग क्यों, क्यों कर पाता है, क्यों कर पाएगा आप बताओ। आप तभी इतना होल्डिंग कर पाओगे जिस जब इस अकाउंट को आप नहीं देखोगे और इस अकाउंट में वही पैसा डालो जो आपने दूसरे अकाउंट से कमा के यहां पे चिपका दिया हो। बढ़िया stocks में, बढ़िया stocks में डाल के बैठ जाओ, यहाँ पे डाल के बैठ गए और देखिए 1,70,000 की वैल्यू हो गई, 1,05,000 का प्रॉफिट है, यानी वैल्यू कितनी है, 65,000 का जो प्रॉफिट हुआ वो इसमें डाला हुआ है। प्रॉफिट को राइड किया जाता है। ये अननेसेसरी बकवास जो लोग करते हैं ना, वो 5 रुपए का शेयर 500 हो गया, अरे भाई वो 5 का 500 हो गया, कोई होल्ड कर पाता क्या? कौन कर पाएगा? जिसने प्रॉफिट का डाल के छोड़ा कि मैं बैठा हूं, वो कर पाएगा। अभी हिमाद्री के लिए क्या ऑप्शंस बचते हैं कि यार प्रॉफिट इतना बढ़िया हो रहा है, बुक कर ले या ना कर ले। भाई मैं अपना बताता हूं फ्रेंकली कि मैं तो अभी इसको बुक करने के बिल्कुल मूड में नहीं हूं, राइड करने के मूड में, राइड करेंगे और जब तक इसका ट्रेंड बुलिश है लॉन्ग टर्म का, अब लॉन्ग टर्म ट्रेंड चार्ट पे देखना आना चाहिए, वो जब तक बुलिश है तब तक बुक करने का कोई मतलब नहीं है। ये फ्री वाले भी राइड बनते हैं, हो सकता है स्टॉक यहाँ से छह सौ, अभी तो 400 आया है, 600 800 और 1000 भी चला जाए, तो इसको राइड करना बनता है। और स्टॉक सीधी वेव में ऊपर नहीं जा रहा, हमेशा धीरे धीरे करके गया है, तो इस पे मैं तो इस पे होता तो मैं तो बैठूं यहाँ पे। अभी रिटर्न कितना मिल चुका है, 165% के आसपास का रिटर्न मिल रहा है। तो this that's the power of free वाला स्टॉक। मेरे कहने का मतलब समझो भाई साहब, अपने अकाउंट में आपने कमाया, बढ़िया बात है, उतना ही मान लो आपकी वाइफ है उसके अकाउंट में उतने अमाउंट के shares ले लो, अब हो गया काम। एक दो दिन बाद में ले लो, क्या दिक्कत है, 5 दिन बाद में ले लेना। अब वो आपका अलग है कि 5 दिन में वो शेयर और ऊपर चला गया, वो अलग बात होगी, लेकिन आप लेना चाहो, आपके बैंक में है, आपकी वाइफ के बैंक में भी उतना पैसा है, हाथों हाथ ट्रांसफर करके ले लो उसके डीमैट अकाउंट में, हो गया आपका काम। अपने ब्रदर के में ले लो, मदर फादर कोई भी हो घर में, उनके सबके अकाउंट में ले लो, लेके बैठे हो, फ्री वाले stocks जो है वो ऐसे हो गए। और अपना डिसाइड कर लो भी मुझे इस दो अकाउंट में ट्रेड करनी है और ये दो अकाउंट मुझे अपने घर वालों के नाम से जो वो फ्री वाले करके छोड़ने हैं, तब आप पैसे कमाओगे। और ये देखिए फ्री वाला अमाउंट का मैजिक क्या है। आगे चलिए, आईसीआईसीआई बैंक, ये तो बहुत नीचे का लिया हुआ है, बहुत पहले का है, अभी का नहीं है। 150 शेयर 585 के है, ये भी फोकट गई, फोकट गई इन द सेंस कि दूसरे अमाउंट स्टॉक से कमाया हुआ है, वो कमाया हुआ है यहाँ पे डला है लार्ज कैप में शिफ्ट हुआ और 63,500 का प्रॉफिट, 73% के आसपास रिटर्न। अगर इसका मैं आपको Portfolio डिजाइन दिखाऊंगा तो आप खुद भी शौक रहेंगे कि टोटल लार्ज कैप में 60% से ज्यादा इन्वेस्टमेंट है, 60% से ज्यादा। मैं आपको दिखाऊंगा लास्ट में। ये देखिए यहाँ पे हुआ यस बैंक, अब हम कहते हैं कि यस बैंक में वो मूव तो आएगा, कभी भी आए, आएगा, लेकिन है तो प्योर गैम्बलिंग ही। गैम्बलिंग में कौन सा अमाउंट डाल सकते हो जिसकी टेंशन नहीं हो। डाला पाँच रुपए, पाँच हज़ार शेयर इक्कीस रुपए के भाव पे, लगभग एक लाख के आसपास का इन्वेस्टमेंट है, एक सवा लाख का। और देखिए उसकी वैल्यू देखिए क्या हो रही है, अभी बीस परसेंट के आसपास रिटर्न मिल रहा है। और ये भी अभी का नहीं डाला हुआ, पीछे का है, ये अभी का नहीं डाला हुआ, उसके बाद शेयर नीचे भी गया, वापस ऊपर भी आया, ये भी पीछे का डाला हुआ। और एवरेज जो है वो इतनी बैठी हुई है, फोकट के अमाउंट को डालने के बाद में जो एवरेज है वो ये बैठी हुई है। ये परफेक्ट ऐसा नहीं है कि एक बार में बाय हुए हैं, ये भी एक बार में बाय नहीं हुआ, ये भी एक बार में बाय नहीं हुआ, कोई भी एक बार में बाय नहीं है, इनमें बीच बीच में डाले गए हैं, नीचे भी और ऊपर के लेवल पे भी। ये एवरेज कॉस्ट है। आगे समझिए, टाटा मोटर्स को देखिए, 135 शेयर 450 के भाव के, और यहां पर आप देख सकते हो एक लाख से ऊपर का यहाँ पे टोटल वैल्यू है और प्रॉफिट है सिर्फ पचास हजार का, इक्यासी परसेंट रिटर्न। ये टोटल फ्री वाला अमाउंट, ये पावर होती है। अगर आपके पास टाटा मोटर्स हो, सोचो फ्री वाला ना हो, यहाँ पे आपका दस लाख रुपया लगा हो और साढ़े चार सौ का स्टॉक चार सौ आएगा तो भी टेंशन में आ जाओगे, साढ़े चार सौ का स्टॉक पाँच सौ या साढ़े पाँच सौ आएगा तो भी आ जाओगे। वही जब आप पॉकेट का अमाउंट डाल के छोड़ते हो कि अब इतने shares की कोई चिंता नहीं है क्योंकि इतना बड़ा Portfolio है, कोई ना कोई तो संभाल ही लेगा, चिंता किस बात की है, तो अपन उसको राइड करेंगे ताकि लंबे टाइम में अच्छा प्रॉफिट बनाए। और वाकई में इसने कितना प्रॉफिट बुक हुआ है इस अकाउंट में वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, इस साल का कितना प्रॉफिट बुक है। ये ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है, इन्वेस्टमेंट अकाउंट है फोकट का, वो मैं दिखाऊंगा आपको लास्ट में। ये आठ सौ उन्नीस प्राइस चल रहा है और रिटर्न देख सकते हैं आप। आगे चलिए, आरवीएनएल को देखिए, तीन सौ सैंतीस शेयर एक सौ पचपन के भाव के, फोकट के तीन सौ बीस हो गया, वो भी कुछ ही टाइम में अभी क्विक हुआ है। एक लाख आठ हजार की वैल्यू, पचपन हजार का प्रॉफिट, एक सौ पांच परसेंट से ज्यादा का रिटर्न। क्या कुछ बोलूं मैं, फोकट के अमाउंट की ताकत देख लो क्या होती है, आपको समझ आएगा कि किस तरीके से काम किया जाता है मार्केट में। दैट्स द पावर, इस तरीके से काम होता है। आगे चलिए, यहां पर हम बात करते हैं बिरला सॉफ्ट की। ये देखिए कितने ही वीडियोस, 200, 250, 300 की रेंज में कितने ही वीडियोस बना के डाले हुए हैं। और यहाँ पे देखिए बिरला सॉफ्ट का जो कॉस्ट आ रहा है तीन सौ बत्तीस रुपए, यहाँ one lakh six thousand, sixty two thousand के आसपास का कम इनका प्रॉफिट, एक सौ इकतालीस परसेंट से ज्यादा का रिटर्न। ये जो अमाउंट यहाँ पे डाला गया है ये फोकट का नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट डाला गया था, उसके बाद इन्होंने इसको मुड़ के अभी तक बेचा हुआ नहीं है, इस अकाउंट में नहीं बेचा है। इनके पास दूसरा अकाउंट था उसमें वो बेच चुके हैं। एक सौ बत्तीस रुपए, एक सौ बत्तीस shares तीन सौ बत्तीस के भाव के, और वो अभी तक राइड चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी दूसरी जगह वो प्रॉफिट बुक हो चुका और ये इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, ये इन्वेस्टमेंट है, ये फोकट का अमाउंट नहीं है। बट हाँ, आज की डेट में साइज इतना हो गया कि ये फोकट के बराबर ही हो चुका है। आगे चलिए, मेट्रोपोलिस, मेरा इन्वेस्टमेंट स्टॉक, आप सबको मालूम, ये सारे मेरे इन्वेस्टमेंट स्टॉक हैं, अब बाकी आप समझदार हो, समझ गए ना। ये मेट्रोपोलिस 62 shares 1300 के भाव के आसपास के, मेरा वीडियो किस प्राइस का है पता है ना, उसी प्राइस के आसपास का 1580। यहां पर देखिए कितना रिटर्न, 20% के आसपास। अभी तो इसका शुरू हुआ है, ये भी दूसरे स्टॉक से प्रॉफिट कमा के यहाँ डाला गया, लेकिन मेट्रोपोलिस में वो फ्रेश इन्वेस्टमेंट है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, अतुल ऑटो 172 shares 380 के भाव के, 565 अभी, और वैल्यू, प्रॉफिट और रिटर्न्स ये आपके सामने चल रहे हैं। That's the power of फोकट वाला stocks. आगे मैं आपको नाम दिखाना चाहूंगा कंपनी के, इसमें आप टाटा पावर देख सकते हो, टाटा एलेक्सी देख सकते हो, इरकॉन देख सकते हो। इरकॉन का भी मैं बता दूं आपको, इरकॉन 300 share 171 profit and percentage returns वो आपको दिख रहा होगा। लेकिन अब आपको बत-, क्लियर बताना चाहूंगा, अगर मानो मुझे यहाँ पे कैपिटल की जरूरत हो, ये अकाउंट मेरा हो और मुझे कैपिटल की जरूरत हो, मेरे लिए अब स्टॉप लॉस जो है इसमें वो कम हो जाएगा। जैसे अभी 267 चल रहा है तो इसको मैं मान लो 200 के आसपास का स्टॉप लॉस करके राइड कर सकता हूँ अगर कैपिटल की जरूरत है। लेकिन अगर ये Portfolio बना ही बिना कैपिटल की जरूरत का है और मुझे पैसे नहीं चाहिए तो फिर बेचने का मतलब नहीं, फिर इसको राइड करने का मतलब बनता है, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कंपनी का नेक्स्ट आता है एशियन पेंट, 2800 के भाव के shares है, जब एकदम नीचे था 2800 के आसपास का लिया हुआ है। और यहाँ पर देखिए इसके रिटर्न्स कैसे आ रहे हैं। विप्रो को आप अपनी आंखों के सामने देखिए, विप्रो का क्या शानदार रिटर्न आ रहा है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर विप्रो कितने ही बार हमने 390 400 के आसपास चिल्ला चिल्ला के बोला है कि उस स्टॉक को देखो भैया, देखो भैया, देखो भैया। अभी 520-25 जाके आया और अभी भी 20% के आसपास का रिटर्न इसमें है। जियो फाइनेंशियल, ये तो ये कोई वैसा नहीं है जियो फाइनेंशियल में फ्रेश डाला हुआ। जियो फाइनेंशियल एक्चुअली रिलायंस का जो हुआ है ना डीमर्जर, उसकी बाद का मिला हुआ इस अकाउंट में आया हुआ है। तो रिलायंस ने जो shares दिए थे वो यहाँ पे आए हुए हैं। उसके बाद चलिए यहाँ पर देखिए आप आरती सर्फेक्टेंट, ये आपको दिख रहे होंगे 671 के भाव के, ये आरती सर्फेक्टेंट अभी राइड चल रहे हैं। उसके बाद एमटा टेक की बात करते हैं, अच्छी कंपनी है, कंपनी खराब नहीं है, लेकिन इसमें अभी स्मॉल इन्वेस्टमेंट हुआ है क्योंकि अगर नीचे मिलता है डिप पे तो और किया जाएगा, तब तक इसमें नहीं किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे एमटा टेक जो है अभी कितना लॉस हो रहा है, देखो कितना है, जिस जिस स्टॉक में लॉस है उसमें कितना है, 1500, 2000, 5000, 10000, प्रॉफिट सीधा लाखों में। ये होता है फोकट के अमाउंट की ताकत। आगे चलिए IEX, इस अकाउंट में सिर्फ 300 शेयर 130 के आसपास के भाव के 142 अभी चल रहा है और स्टॉक देखिए अभी लगभग 9% के आसपास का रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा है, जो कि अभी रिसेंट में काफी ऊपर भी गया था लेकिन अभी एडजस्ट हो चुका है। आगे चलते हैं, बिरला केबल डेढ़ सौ रुपए के 305 के shares, और आपको दिख रहा होगा कि इसमें क्या है, फिलहाल इसमें जो है करीब 8% के आसपास माइनस चल रहा है, रिटर्न जो हमारे पास चल रहा है, लेकिन चिंता इसकी बिल्कुल भी नहीं है। आगे देखिए और कौन सी कंपनीज है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। इसमें देखेंगे आप, आपको भी लगेगा पिडिलाइट, यहां पर देख सकते हो कितने shares हैं। अडानी ग्रीन, टोटल ये रिस्क लिया हुआ है, अडानी ग्रीन का टोटल रिस्क लिया हुआ है कि या तो इस पार या उस पार, और एक लिमिटेड अमाउंट का रिस्क लिया हुआ है, आपको दिख रहा होगा एक लिमिटेड अमाउंट ही इसमें डाला हुआ, उतना रिस्क है। अभी 28,000 की वैल्यू है, 15,000 तो उसमें प्रॉफिट है, यानी 13,000 12,000 का रिस्क लिया था, इससे ऊपर का रिस्क नहीं लिया, और रिटर्न 115% से ऊपर का अभी फिलहाल इसमें आता हुआ दिख रहा है। जोमेटो का आप देख सकते हो पचपन रुपए, बावन रुपए, साठ रुपए पे कितनी बार बोला था, वीडियो बनाए हुए हैं, देखा हुआ होगा आपका कि 100 रुपए के आसपास जाएगा तो समझ जाना आप क्या होगा। और यहां देख लो 200 shares वो वाले 133 भाव हो गया, अभी 143% का रिटर्न इस अकाउंट में मिल रहा है। और 80 अडानी टोटल गैस, ये भी प्योर क्या है, अडानी टोटल गैस मैं आपको बताना चाहता हूं, दिस इज प्योर गैम्बलिंग, ये प्योर गैम्बलिंग है, या तो इस पार या उस पार। लेकिन गैम्बलिंग कितने अमाउंट की, बस बीस पच्चीस हज़ार की, इससे ऊपर की गैम्बलिंग नहीं, ये फाइनल है। और अडानी ऐसा नहीं कि बर्बाद हो जाएंगे, बीस पच्चीस हज़ार में कर लिया कि इसमें बड़ा नहीं डाल सकते, क्या पता कब क्या न्यूज़ आ जाए, तो इसके हिसाब से इसको मैनेज किया गया है। आगे देखिए अडानी एंटरप्राइज, जिस पे मेरा भरोसा है कि इसको कुछ नहीं होगा जब तक ये निफ्टी का पार्ट है, कुछ नहीं होने वाला। अडानी एंटरप्राइज में स्टार्ट हुआ है अभी थोड़ा बहुत अमाउंट डाल के, और कोई प्रॉब्लम इसमें मुझे फिलहाल नजर नहीं आती। ये नीचे भी आता है तो वापस आ जाएगा। इरेडा, लेकिन कौन सा अमाउंट रख पाओगे आप इसके अंदर, इनमें अडानी वडानी में कौन सा जिसमें आपको चिंता ना हो, अगर चिंता हुई तो वो नहीं रख पाओगे। आगे देखो इरेडा, ये आपको दिख रहा है डेढ़ सौ शेयर एक सौ तीन के भाव के, क्योंकि इनको आईपीओ लगा था, आईपीओ के shares जो थे वो दूसरे अकाउंट में लगे, उनको बेचा, बेचने के बाद एक सौ तीन के आसपास इनका लिया हुआ है और वो अभी राइड चल रहा है कि जितना बेचा था जितना प्रॉफिट हुआ वही राइड है और नया इसमें नहीं डला है, तो जो प्रॉफिट हुआ उसी को अभी तक राइड कर रहे हैं। वहां भी चौवालीस परसेंट रिटर्न है, लेकिन मेरी उम्मीद नहीं है कि ये हमेशा मेंटेन रहेंगे, ये नीचे भी आएंगे, ऐसा नहीं होगा कि ये चलते ही जाएंगे, कंसोलिडेट भी करेंगे। ऐसा थोड़ी है कि ले रखा है तो फिर ऊपर ही ऊपर जाएंगे, हो सकता है वापस इस भाव पे भी आ जाए, लेकिन इनको चिंता नहीं है। आगे चलते हैं नालको, इन्होंने रिसेंट में इसको ऐड किया है नालको को, ये देखिए फोकट का है नालको, इसको भी ऐड किया है अभी रिसेंट में ही, दूसरे स्टॉक से प्रॉफिट हुआ वो इसमें इन्होंने डाला हुआ है। और ये किस स्टॉक से प्रॉफिट है वो भी आपको बता देता हूँ, हमारे stock of the week को देख के इन्होंने प्रॉफिट कमा के यहाँ डाला हुआ है, जितना मुझे जानकारी है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, ये आपको दिख रहा होगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक अभी रिसेंट का ही है, और देखिए यहाँ पे इनको क्या मिल रहा है। अब इनकी वैल्यू देखो कम हो गई, जहां जहां रिस्क है ना वहां देखो वैल्यू कम होती जा रही है, क्योंकि या तो रिसेंट ही है या फिर ये रिस्की है। विकास लाइफ एकदम महा रिस्की, इसको महा रिस्की स्टॉक है, कोई काम का नहीं है, लेकिन देखो वैल्यू कितनी डाली हुई है, एकदम छोटी सी वैल्यू कि रिस्क लेना है छोटा सा लो, कोई दिक्कत नहीं है, पेनी में भी थोड़ा बहुत रिस्क लो, लेकिन वो इस पर्पज से लो कि वो प्योर गैम्बलिंग है, या तो इस पार या उस पार, उसमें फिर रोना धोना नहीं होना चाहिए, तो एक छोटा अमाउंट डाल के लिया जा सकता है। जेपी पावर, मैं तो चिल्ला चिल्ला के बोल रखा हूँ, आठ वो सात आठ रुपए से मेरे पास पड़े हैं, आठ रुपए वाले जो पड़े उनको आधा ऊपर बेच चुके हैं, आधा अभी तक पड़े हैं हमारे फोकट के। तो ये फोकट वाले देखो इनके पास भी हैं, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, ये देखो, और इसमें अभी हंड्रेड परसेंट के आसपास का रिटर्न हमें दिख रहा है। ये सारे मेरे इन्वेस्टमेंट स्टॉक है, ऐसा नहीं है कि कोई नया है, सारे मेरे इन्वेस्टमेंट स्टॉक है। इंडियन होटल, ये इंडियन होटल ये बहुत पहले मैंने सत्तर रुपए के आसपास Money Matters पे बताया था कि होटल इंडस्ट्री का भविष्य दो हज़ार बीस के बाद चेंज हो जाएगा, क्योंकि जैसे दो हज़ार का आईटी बबल क्रिएट हुआ था उस टाइम आईटी stocks के जो भाव आए थे वो जीवन में दोबारा कभी नहीं आए, वैसे ही दो हज़ार बीस में जो होटल इंडस्ट्री के भाव आए हैं वो जीवन में दोबारा कभी नहीं आएंगे। और देखिए होटल इंडस्ट्री का चल रहा है, इनके पास रिसेंट का यहाँ पे लिया हुआ है, उस पर भी अच्छा रिटर्न मिल रहा है। आगे देखो पटेल इंजीनियरिंग, जिसको अभी रिसेंट में स्मॉल क्वांटिटी में लिया है, कहीं से प्रॉफिट कमा के इधर डाला है, स्मॉल क्वांटिटी में लिया है। अब इसमें और क्वांटिटी बढ़ानी है, जैसे ही आगे कहीं और से प्रॉफिट होगा इसमें क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं अगर सही प्राइस पे मिलता है तो। और इसमें भी देखिए कितना अमाउंट डाला है, एकदम छोटा सा, कोई ऐसा नहीं बहुत बड़े अमाउंट हो। विकास इको यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, एक छोटा सा अमाउंट यहाँ डाला हुआ है। मिष्टान फूड एक छोटा सा अमाउंट देखिए यहाँ डाला हुआ है, लेकिन ये है प्योर गैम्बलिंग, इनमें कोई एनालिसिस नहीं है, प्योर गैम्बलिंग है कि चले तो चांद तक वरना शाम तक। एक वेंकीज का एक शेयर जो कि गलती से बाय हो रखा था और उसका कुछ दिन बाद में पता चला, क्योंकि अकाउंट को संभालते ही नहीं थे इसको, बाद में देखा तो पता चला अरे एक वेंकीज का शेयर पड़ा है, पड़ा है तो पड़ा है, ठीक है कोई बात नहीं, वो पड़ा है रखा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब मैं दिखाना चाहूंगा इसमें यहाँ पर इनके पी एंड एल की पोजीशन देखो, ये पी एंड एल की पोजीशन है, ये रेड है या ग्रीन है भाई आप देख लो, ये पी एंड एल की पोजीशन है। यहाँ पे अगर इन्वेस्टमेंट वैल्यू के हिसाब से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे बढ़िया यहाँ पे रिलायंस का इन्वेस्टमेंट है चार लाख तिरानवे हज़ार का। करंट वैल्यू के हिसाब से देखेंगे तो अभी आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि सबसे बढ़िया करंट वैल्यू हमारे रिलायंस की छह लाख इक्यावन हज़ार की। मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे, मैं इसके कंसोल पे चलता हूँ, वेट करिए, इसका मैं कंसोल आपके सामने खोलता हूँ। तो यहाँ से हम इसका कंसोल खोलते हैं, तो ये इसने हमने कंसोल खोला, कंसोल पे इसकी वैल्यू आ रही है सैंतीस लाख सैंतालीस हज़ार के आसपास। चलिए कंफर्म कर लेते हैं कि यही है ना सैंतीस सैंतालीस, कहीं दूसरा अकाउंट तो नहीं है कोई। देखते हैं इसका वैल्यू कितना है भाई, सैंतीस सैंतालीस ही है क्या, पूरा देखना पड़ेगा, ओह सॉरी ऊपर दिखेगा, सैंतीस सैंतालीस छः सौ ग्यारह है, तो यही है ना कंसोल, कोई दूसरा कंसोल तो नहीं खोल दिया हमने, हाँ यही है सैंतीस सैंतालीस वो वाली, और बीस रुपये का यहाँ पे बैलेंस पड़ा हुआ है। अब आइए सबसे पहले देखते हैं कि ये वाकई में ट्रेडिंग अकाउंट है या इन्वेस्टमेंट अकाउंट है, आओ चेक करते हैं। यहाँ पे रिपोर्ट्स पे गए, पी एंड एल पे गए, पी एंड एल पे जाने के बाद यहाँ गए, करंट फाइनेंशियल ईयर का लिया और क्लिक किया, अभी पता चल जाएगा ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट है। अब देख लो, ये देखो ट्रेडिंग अकाउंट होता तो यहाँ पे प्रॉफिट खाली तीस हजार का बुक थोड़ी दिखाता, प्रॉफिट खाली तीस हजार का बुक थोड़ी दिखाता और अनरियलाइज दस लाख पचास हजार से ऊपर का प्रॉफिट है। ट्रेडर होता तो वो इतना थोड़ी छोड़ता है, अगर ट्रेडिंग अकाउंट होता तो वो तो यहाँ पे बुक कर लेता, ट्रेडिंग अकाउंट तो ही नहीं है, ये आपको क्लियर हुआ। अब इसकी रिपोर्ट मैं आपको समझाना चाहता हूं कि एक्चुअल में इसकी रिपोर्ट कैसी है। होल्डिंग में चलते हैं, इसकी साइज को समझो, फोकट वाले स्टॉक में भी किस तरीके से डिजाइन किया जाता है। देखो यहां पर लार्ज कैप stocks देखो 63% है, यहां पे आपको दिख रहे होंगे लार्ज कैप stocks 63% है, 63% Portfolio लार्ज कैप का है, मिड कैप का 10% है, स्मॉल कैप का 25% है। ये आपको पता चल रहा होगा कि यहां मतलब आप फ्री वाले स्टॉक भी ले रहे हो ना, तो उससे जो आप Portfolio बना रहे हो उसमें लार्ज कैप का आपका ज्यादा पोर्शन डाल दिया ताकि आपकी उस पैसे की सेफ्टी हो जाए, और मिड और स्मॉल में भी डाला है, ऐसा नहीं है नहीं डाला है, उनसे भी अच्छा रिटर्न आ रहा है तो वो भी आप कमा रहे हो। यहां पे देखो अब उसमें किस तरीके से आप और समझ सकते हो, यहां पे आपको दिखेगा फाइनेंशियल्स के अंदर कितना है इंफॉर्मेशन में। चलो मैं इसको थोड़ा आपको बड़ा करके दिखाता हूं ट्री मैप पे, या ट्री मैप पे आप देख सकते हो कि ये जो है फाइनेंशियल्स के अंदर information technology, energy, material, industrial utilities, consumer discretionary, इन सब के अंदर जो है कंपनी का इसका इन्वेस्टमेंट है। और यहां पर इन्वेस्टमेंट के साथ साथ एक चीज और देखो, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से भी देखोगे तो फाइनेंशियल और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और एनर्जी में ज्यादा है। एनर्जी में कौन है? रिलायंस है, सच में ये सुनो। आगे चलो, करंट में देखो, करंट में भी इसकी वैल्यू जो है वो हमें नजर आ रही है कि किसकी ज्यादा है किसकी कम है। अब आगे हम इसको ऐसे समझना चाहें, अगर इनसाइट से भी समझना चाहें तो यहां से भी हम चीजों को देख सकते हैं। ओवरव्यू में जो है वो हमने इसको यहाँ पे समझ ही लिया कि किसका कैसे है। चलिए मैं इसको थोड़ा जूम करके आपको दिखाना चाहता हूँ। ये मैंने जूम किया ताकि आपको पूरी चीज़ जो है वो समझ आए और किसी भी चीज़ में आपके भी लर्निंग में कमी ना रहे, मेरा मोटिव ये है। लार्ज कैप में 64%, मिड कैप में 10%, स्मॉल कैप में 25-26%। तो ये सारे जो हैं इसमें भी आप देख सकते हो स्टॉक के नाम आ गए रिलायंस, HDFC, इन्फी, और अगर मैं यहाँ से नीचे करूँ तो और भी आते रहेंगे। तो इस तरीके से Portfolio डिजाइन किया जाता है जहां पर आपका आपने पैसा कैसे कमाया? आपने कमाया पैसा ट्रेडिंग करके, ट्रेडिंग करके एक अकाउंट से पैसा कमाया, उस पैसे को आपने किसमें शिफ्ट किया? अपने ही फैमिली मेंबर के दूसरे अकाउंट से उसको शिफ्ट कर दिया। अब आपको कैसे करना है वो आप अपने सीए से कंसल्ट करिए, बहुत सारे तरीके होते हैं, वो आप कर सकते हैं अपने सीए से कंसल्ट। और फिर उसी अमाउंट को, उसी अमाउंट से आपने इन्वेस्टमेंट Portfolio बनाया जिसमें large cap, mid cap, small cap भी आए, और आपने डिसाइड किया कि कितना कहाँ पे कैसे डालना है। पहले आपने सेफ्टी चूज करी तो आपने लार्ज कैप में ज़्यादा डाला, और अगर आपको सेफ्टी नहीं चाहिए तो आप मिड स्मॉल के हिसाब से भी अपना Portfolio मैनेज कर सकते हैं। So this was the portfolio जो मुझे आपको दिखाना था। ये जा, ये था एक मेन Portfolio जो मुझे आपको दिखाने का हुआ था कि चलिए आपको समझाता हूं कि वाकई में फोकट वाले stocks का Portfolio कैसे बनाया जाता है। ये जो था वो हमारे सामने डाटा हमारे सामने निकल के आया था। अब ये ट्रेडिंग Portfolio होता तो क्या यहाँ पे इतना प्रॉफिट टिक पाता? नहीं टिक पाता। ये इन्वेस्टमेंट Portfolio इसने इससे टिक रहा है और फ्री का है, मतलब फ्री का इन द सेंस कि यहाँ पे डाला के बैठने वाला है, राइड करने वाला है, तो ये टिक पाता है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। आप भी अपने घर में ये डिस्कस करिए कि आपको अपने डीमैट अकाउंट खुलवाने हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा डीमैट अकाउंट ओपनिंग का, खुलवाइए। और अपने फैमिली में एक ही अकाउंट से ट्रेड या इन्वेस्ट मत करिए, ट्रेडिंग को अलग रखिए, इन्वेस्टमेंट को सेपरेट रखिए और उसी Portfolio को आप ग्रो करते जाइए ताकि आप जीवन में ऐसे Portfolio बनाकर यहाँ से फायदा ले सके। ये तो एक Portfolio है फैमिली मेंबर का, सोचिए जिनका भी है, ऐसे कितने ही Portfolio आप अपने फैमिली मेंबर के बना सकते हो। तीन चार Portfolio बनाओ और उसको राइड करो, एंजॉय करो लाइफ के बहुत सारे तो प्रॉफिट्स। मैं आपको क्या बोलूँ, डे पी एंड एल देखो आप थर्टी थ्री थाउजेंड का है, हालांकि जब मार्केट गिरेगा ये दस लाख पचास हज़ार का प्रॉफिट शायद पाँच लाख पे रख जाएगा, देख लेना। लेकिन जब आपका विजन लॉन्ग टर्म का है और आपको सेफ्टी मिल रही है और एफडी से अच्छे रिटर्न्स है, आप निश्चिंत होकर बिंदास बैठते हो कि मैं दस पंद्रह साल में भी बैठता हूं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपको जब भी कैपिटल की आवश्यकता होती है, यार मुझे इसमें से कोई स्टॉक है उसको बेच के कैपिटल चाहिए, भाई आपकी मर्जी है, देख लो चार्ट खोल के कौन सा सबसे ज्यादा बढ़ गया, सबसे ज्यादा बढ़ गया और उसमें ऐसा हो गया कि भाई उसका और बढ़ने का चांस नहीं है, निकाल लो वहां से कैपिटल। या ऐसा देखो कि किसका ट्रेंड खराब हो रहा है, उससे निकाल लो एक बार कि यार अब खराब होने वाला है, इसका बहुत हो गया काम, अब निकाल लो यहाँ से। तो आपके पास एक अपॉर्चुनिटी होती है अपने आप को ग्रो करने की, अपनी फैमिली को ग्रो करवाने की, इस तरह के Portfolio बना के। कोई आपकी हेल्प नहीं करेगा, ध्यान रखिए, कितना ही अच्छा आपका एडवाइजर क्यों ना हो, मैं लिख के दे सकता हूं, कोई आपकी हेल्प नहीं कर सकता, आपको खुद ही अपनी हेल्प करनी पड़ेगी। मुझे मार्केट करते हुए दस ग्यारह साल हो गए, कोई हेल्प नहीं करता, खुद ही दिमाग लगा के सब कुछ करना पड़ेगा, कोई दूसरा आपको नहीं बताएगा। मेरी बातें अगर आपको समझ आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर ऐसी एनालिसिस सीखना चाहते हैं जो वेव एनालिसिस में हम सिखाते हैं कि किस तरीके से हमें चार्ट के ऊपर रीडिंग करनी है, तो उसके लिए आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। वेव एनालिसिस ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसकी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल की मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों मेंबरशिप के बेनिफिट आप जरूर पढ़ लीजिए Join Button पर क्लिक करके। अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।